पुल्वामा के आतंग की हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण नियुचावर किये हैं दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतिय की सम्वेदनाएं उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा है इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर्द गुजरने की भावना हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षाबलों को पूर्ण स्वतंत्रता दे दी गई है मैं अपने सैनिकों के शौरिय पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारिया भी हमारी एजन्सियों तक पहुचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लडाई और तेज हो सके मैं आतं की संगठनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्टी कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी कि हमले के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी सात्यों से अनुरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसी और भावपल है पक्षमे ये भी पक्षमे हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुट होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं